हेलो एब्रिवरिवन आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि यह जो इंग्लिस कमनी कसन है इसको फास्टली कैसे ग्रो कर सकते हैं में आप इसमें कितना जल्दी से इंप्रूव कर सकते हैं मेभी वन मन्थ और टू मन्थ ओके एक से दो महिने के अंदर में इंग्लिस को कैसे सबसे मतलब कि आप आप बहुत संबसे कसे दू आज में इसमें और ग्रोप्री कुमनीकेस और्रविंक्स पॉर्मिल्ड और श्रका न जिए था दूरा में सबसेट बहुतियां और बहुत अथा और मेरा प्लोप्स पनान वम्हाँ से यह मेरा session है और इसको मैं part 1, part 2, part 3 ऐसा करके, divide करके आप लोगों को सिखाऊंगा, ठीक है, तो first part आज जो है, आज क्या सिखेंगे आपनो, आज सिखेंगे कि आप जितना हो सागे, पहले, English सिखने के पहले, यह चीज आपको practice करना पड़ेगा, बहुत ही अच्छा से practice करना प newspaper में कुछ पढ़ रहे हैं, कोई cricket का कुछ, या कुछ political कुछ भी पढ़ रहे हैं, या ठीक है, तो उस time क्या किजिएगा, कि जो आप read कर रहे हैं, जो आप पढ़ रहे हैं, वो क्या clearly पढ़ पा रहे हैं, यह पहले आपको, मतलब क्या, यह आपको ठीक करना पड़ेगा पहल है, सो कैसे चेक करेंगे, एक newspaper लीजिए, या कोई भी एक book लीजिए, ठीक है, और yourself, ठीक है, loudly, loudly आप पढ़ते रहे हैं, ठीक है, और जब पढ़ेंगे, सो उस time check किजिएगा, कि एक एक word जो आपका है, वो clearly आप बोल पा रहे हैं, कि नहीं पा रहे हैं, ठीक है, सो इससे क्या होगा, कि word stock जो है, आपके अंदर, आपका, आप सुन पाएंगे, आपका अंदर घूसेगा, ठीक है, आपका फेजे में घूसेगा, ठीक है, सो क्या होगा, कि इससे आपका, जो मतलब word stock है, वो तो grow होगा, ठीक है, लेकिन सबसे पहले, मेरा जो main focus है, कि कैसे ठीक करेंगे, सो इसको पहले मेरे को ठीक करना पड़ेगा, कि वो जो आप बोल रहे है, वो वर्ड, एक एक वर्ड, प्रॉपर आप बोल रहे है कि नहीं, सो twice a day, means, दिन में दो बर, एक दिन में दो बर आपको ये practice करना पड़ेगा, लगाता है, तीन से चार दिन, इंग्ल इंग्लिस songs, इंग्लिस videos, इंग्लिस news सुनना छोड़ दीजिए, और पढ़ना भी छोड़ दीजिए, पहले, आप क्या बोल रहे हैं, ठीक है, क्या बोल रहे हैं, जो बोल रहे हैं, उसको practice कीजिए, कि आप जो, मतलब कि आप news paper में जो लिखा हुआ है, वो कि आप clearly पढ़ पा रहे हैं की नहीं, आपका जो word है, word stock, उसको छोड़ दीजिए, ठीक है, वो तो घुसे का ठीक है, आपके अंदर में जाएगा, आप सुन पाएंगे, आप समझ पाएंगे, ठीक है, वो छोड़ दीजिए, लेकिन मेरा इधर focus क्या है, मेरा main जो focus है, इस video में कि आपका first step English सिखने का, कि आप clearly कुछ पढ़ पा रहे हैं की नहीं, ठीक है, तो ये 3-4 दिन, दिन में 2 बर करके practice कीजिए, ठीक है, और practice करने के बाद में part 2 में बताऊंगा कि आपको क्या-क्या करना पड़ेगा, ठीक है, तो यही कीजिए, और 3-4 दिन कीजिएगा, ठीक है, और दिन म पर लीजिए, कोई भी book लीजिए, और उसको read कीजिए, ठीक है, और जब read कीजिएगा, तो एक-एक word आप clearly बोल पा रहे हैं की नहीं, ये 3-4 दिन कीजिए, उसके बाद जब आपको थोड़ा सा, मतलब कि आप clearly सब कुछ बोल पाएंगे, तो then मैं आप लोगों को दूसरा एक step बताऊंगा, ठीक है, second part में, so, तब तक के लिए, I.O guys, you are got the information, so take care, love you all, this is Zipan, over and out.